आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In Pisum sativum यानी पी प्लांट, Pisum sativum होता है पी प्लांट, तो पी प्लांट के अंदर पॉड्स में भी इन्फ्लेटेड और constricted. What proportion of the offspring in the following crosses would be expected to be inflated? हमें बोला गया Pisum sativum के जो पॉड्स होते हैं यानी पी प्लांट के जो पॉड्स होते हैं उनकी दो शेप देखने को मिलती है, इन्फ्लेटेड हो सकते हैं या constricted हो सकते हैं। तो ये दो टाइप की इनकी शेप्स होती हैं। अब हमसे पूछा है कि ये इन्होंने चार टाइप के क्रॉसेस करवाया तो कितने offspring के प्रोपोर्शन जो है इन्फ्लेटेड है वो हमें क्वेश्चन में बताने हैं। तो सबसे पहला वाला क्रॉस करके देखते हैं। पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इनमें डोमिनेंट एंड रिसेसिव कौन होता है। तो डोमिनेंट होता है इन्फ्लेटेड वाला जो ट्रेट होता है डोमिनेंट होता है, जबकि जो constricted वाला होता है ये होता है रिसेसिव इन नेचर। डोमिनेंट का मतलब क्या हुआ कि अगर हेट्रोजाइगस अलील्स प्रेजेंट होंगे तो अगर एक भी अलील इन्फ्लेटेड के लिए प्रेजेंट होगा तो वही एक्सप्रेस होगा। तो अब इनके क्रॉस करते हैं। सबसे पहला क्रॉस हमें करना है capital I capital I and small I small I के बीच में। जब इनका क्रॉस करेंगे तो आएगी capital I small I capital I small I capital I small I capital I small I. And ये सब क्या है, इनमें एक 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 डोमिनेंट ट्रेट प्रेजेंट है, इसका मतलब इसकी भी इन्फ्लेटेड होगी, ये ये भी इन्फ्लेटेड, ये भी इन्फ्लेटेड, इसकी भी इन्फ्लेटेड शेप होगी एंड इसकी भी। तो ये क्या होंगे, all four offspring, all four offspring जो होंगे इन ये सभी होंगे इन्फ्लेटेड शेप के। नेक्स्ट सेकंड वाला करते हैं हम लोग, कैपिटल आई स्मॉल आई का क्रॉस हो रहा है स्मॉल आई स्मॉल आई से, तो इनकी क्रॉसिंग के बाद आएगा capital I small I capital I small I small I small I small I small I. इसमें क्या देखने को मिल रहा है कि ये दोनों तो हो गए इन्फ्लेटेड, इन्फ्लेटेड शेप हो गई, जबकि इन दोनों की हो गई constricted शेप। ये हो गए constricted शेप क्योंकि ये रिसेसिव है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि हाफ ऑफ द offspring जो होगी, आधी offspring जो होगी वो इन्फ्लेटेड होगी एंड आधी offspring होगी वो constricted शेप में होगी। अब थर्ड वाला क्रॉस करते हैं। थर्ड वाले क्रॉस में बोला है capital I capital I cross क्या है कैपिटल आई कैपिटल आई से। तो यहाँ पे तो हमें क्लियरली दिख रहा है कि जितने भी offspring आएंगे वो सब capital I capital I capital I, यही उनका जीनोटाइप होगा। तो इसमें क्या होंगे, जितने भी ऑल offspring होंगे ये सभी कैसे होंगे नेचर में, इन सभी के जो पॉड शेप होगी वो होगी इन्फ्लेटेड। एंड लास्ट फोर्थ वाला करते हैं हम। फोर्थ वाला जो होगा उसमें होगा कैपिटल आई स्मॉल आई, इसको क्रॉस हो रहा है कैपिटल आई स्मॉल आई से।
यहाँ पे जो प्रोजनी देखने को मिलेगी वो होगी capital I capital I, capital I small I, capital I small I and small I small I. अब इनकी शेप देखते हैं तो कैपिटल आई कैपिटल आई तो हो जाएगा इन्फ्लेटेड, इन्फ्लेटेड एंड ये भी हो जाएगा इन्फ्लेटेड, तो ये दोनों हो जाएंगे इन्फ्लेटेड नेचर में एंड ये वाला भी इन्फ्लेटेड होगा नेचर में क्योंकि यहाँ पे एक डोमिनेंट अलील प्रेजेंट है, जबकि ये वाला जो है क्योंकि इधर दोनों रिसेसिव प्रेजेंट है तो ये वाला हो जाएगा कॉन्स्ट्रिक्ट शेप में, constricted शेप में। तो अब इसमें क्या होगा, इसमें होंगे कि 75% ऑफ offspring जो है वो होगी इन्फ्लेटेड, वेयर रेस्ट 25% offspring जो होगी वो constricted शेप में होगी। This was the right answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।